नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी योट्यूब चैनल फैक्ट मास्टर पर दोस्तों उत्तर प्रदेश पत्रता परिच्छा यानि की टीटी जो की संपन्न हो चुकी है और अब जो है सिच्छक भरती परिच्छा 2019 में जो 6 जनवरी को होनी है उसको लेकर काफी संसे है पाठिक्रम को लेकर के भी संसे बना हुआ है क्योंकि जो भी पाठिक्रम दिखाया जा रहा है जो बीग बताया जा रहा है वो 2017 का है जो पिछली अभी 68500 भरती जहीं थी उसका जो है सलेवस था कुल मिला करके जब इसका नोटिफिकेशन जारी होगा तब ही वास्तिक इनकी पाठिक्रम है वो आप देख पाएंगे फिलाल पाठिक्रम 2017 से बहुत ज़्यादा अलग नहीं होने वाला है जो पाठिक्रम 2017 में 68500 के लिए था वही पाठिक्रम लगबग रखा जाएगा तो दोस्तों अभी अफेसियल अंसर की जब आ जाए तो आप जो है मिला लीजेगा उसके बाद जो है सिच्चक भरती परिच्चा के लिए मैं आपको एक चीज और बता दूँ वीडियो को पूरा देखिएगा इसमें जो है ब्रहत बिसलेसर इस जो भी पाठिक्रम अवलेबल है उसका किया जाएगा सिदी सी इसपष्ट बात है कि 2017 से जो है पाठिक्रम को वो किया जा रहा है जोड़ा जा रहा है 2018 में हो सकता है में भी कुछ बदलाव हो जाएग जिसके लिए भी आप लोग तयार रहिएगा लेकिन सबसे पहले सिच्चक भरती परिच्चा तयारी करने के लिए जो है पाठिक्रम बहुत ही पाठिक्रम को समझना बहुत ही आवस्चक है जो कि आपको अच्छे नंबर लाने में मदद करेगा तो चलिए जान लेते हैं कि सहायक अध्यापक लिखित परिच्चा का जो पाठिक्रम है वो क्या है ये डेड़ सो नंबर का होगा पिछली बार जो परिच्चा हुई थी उसमें अतिलग हुत्तरी और लगुत्तरी किया रही है लेकिन प्रसनों की संख्या उतनी ही होगी और नंबरों की संख्या भी उतनी होगी और पासिंग मार्क की अगर बात करें तो पासिंग मार्क जो है 40% OBC ये CST हो सकता है और 45% जो है क्या कहते हैं जनरल हो सकता है कुल मिला करके जब नोटिविकेशन आएगा इसमें जो पर्यावरण की चीजें हैं जो मैरे पिछले वीडियो हैं वो लगातार आप लोग देखते रहें क्योंकि वहीं से क्वेश्चन आएंगे जितने भी क्वेश्चन पर्यावरण में एक सब्द भी नहीं छूटा हुआ है कुछ दो एक क्वेश्चन जो करेंट के आगेतन को छोड़ करके और एक चीज और जो लगबग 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 अपने क्लोजेश्ट उस पर हैं जैसे बीसी का 82 था टेट में 82 तो जो इसके आस पास भी है या जो 90 है क्योंकि जो टीटी के परिच्छा हुई है उसमें कुछ प्रस्न जो है बहुत ज्यादा गलत तो गलत हैं और सही बहुत है मनलब कहने मतलब है कि किसी में जैसे सीखने का वक्र करके एक आया था तो गेट्स की थोरी थी तो असमें आफसन ही नहीं था गेट्सवा अन्य था अब अन्य में कौन था ये भी हो सकता तो उसमें तोड़ा डाउटफुल है और अगर कुछ और कोश्चनों की बात करें हिंदी में भी जो है कई कोश्चन गलत है तो कुल मिला करके तीन चार नंबर इधर अधर हो सकते हैं तो आप निश्चीत रूप से जो है आफिसियल आंसर की आजाने के बाद ही आश्वस्त हूं ठीक है चलिए देखते हैं फिलाल जो कोचिंग की आंसर की आई है मैं आपको वेर्फी बता दूँ उनमें से बहुत ज़्यदा फरक नहीं होने वाला लेकिन जो कुछ गलत कोश्चन है उसके मार्क सभी को मिले यह मान के चलिए और उस पर जो है आप सभी लोग आपतियां भी दर्ज करवाएं आंसर की मिलाने के बाद आपतियां जरूर दर्ज कराएं जिससे जो है सभी का भला हो सके तो चलिए शुरू करता है तो पहला जो है वह हिंदी अंग्रेजी संस्कृत ध्यान रखिएगा य यानि कि हिंदी इंग्लिस और संस्कृत तीनों में गध्यांस या पद्यांस दोनों आएंगे और तीनों में ग्रामार आने वली है तो कुल मिला करके तीनों सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं क्योंकि जिसने संस्कृत बरा था उसने अंग्रेजी नहीं पड़ी इसने कि मैं आपको करवा दूँगा और कोशिश करूँगा कि मैं बिग्ज्यान के क्ष्चन जो है कुछी वीडियो में इनको समेठ सकूँ सारे क्ष्चन जो वास्तों में आने वाले हैं तो बिग्ज्यान में दस नंबर के आने अब देख लिए देनिक जीवन में गतिक बल जी तीनों की बात की गई है और दस नंबर की यह आने वाली है बिग्यान और एक चीज यह यहां पर और महात्वपूर हो जाती है कि बिग्यान में जो प्रस्ण आएंगे वो कहां से आएंगे इन्होंने बोला है कि इंटरमेडिय इस तरके जो है कोश्चन होंगे या निए 12 सिस्तर के होंगे ठीक है तो अब यहां पर प्रस्ण यह उट रहा है कि कौन से कोश्चन आएंगे तो यह चीज आपको ध्यान रखनी जो पिछली परिछाओं में कोश्चन आये हैं वही कोश्चन रिपीट होने वाला है कुछ अलग से नहीं आने वाला तो इसके लिए बिल हो और जितने भी कौश्चन करेंट में रिपीट हुए हैं उनको लेकर के साथ चलेंगे और अगर गड़ित की बात करें तो गड़ित के लिए हैं इन्होंने यहां पर 20 नंबर जो है निरधारित किये हैं अब 20 नंबर में देखिए इन्होंने अंकी चमता गड़ती संक्रिय हैं अब यहां पर एक चीज़ देखने वाली होगी कि अब देखते हैं इसमें टॉपिक कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला लगभग लगभग बीश टॉपिक हैं तो यह मान के चलिए कि हर टॉपिक से एक हैं क्योंकि जो टेट का पेपर था उसमें गड़ी जो है कई लोग नहीं कर पाये हैं कुछ समय अभाव के कारण और कुछ जो है करी नहीं पाये हैं तो इस पे क्योंकि यह 20 अंग का है और इस पे आपको एक अंग पूरा मिलेगा ओरिजिनल ठीक हैं तो अगर यह आपको आ गया तो यह भी आपका इसकोर बढ़ा सकता है अब बात करते हैं पर्यावरण हैं सामाजी गध्यन की तो पर्यावरण में जितनी चीजें दी हुई हैं दस नंबर की आने वाली है और मैंने जितने भी पर्यावरण के वीडियो बनाया है उसमें ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन जो है हमारी उसमें आपको मिलेंगे और यहां पर भारती स्वतंतरता, संग्राम, भारती भोगोल, भारती समास्व दारक, भारती सम्मेदान और अर्थवियोस्ता इससे सम्मंदित भी जो है मैं क्वेश्चन लेके आऊंगा आप लोगों के लिए तो आप लोग इसके लिए भी निश्चिंत रहें यह दस नंबर के आएंगे अब बात करते हैं सिच्छड कॉसल की तो सिच्छड कॉसल में जो है आपको पैड़ा जोजी पढ़नी होगी पैड़ा जोजी जो होगी वह मान के चलिए जो आप सीटेट में सीटेट का जो एक्जाम देंगे उसी पर आधारित होगी तो सीटेट भी पढ़ते रहिए वह 9 दिसंबर को है और एक चीज और मनों विग्यान में अक्सल तो मैं कोशिश करूँगा जो कठिन सब्दा है मनों विग्यान के वह आप लोगों के लिए लेकर आओं और उनका अर्थाप लोग काईदे से जाने तो यहाँ पर सिच्छड अधिकम सिटांद आपने पढ़े ही है मेरे वीडियो पिछले जो जितने भी वीडियो मैंने बन पढ़ाने की कोशिश करूँगा अब देखिए बाल मनों विग्यान भी 10 नंबर की इन्होंने रखी है तो 10-10 20 मान के चलिए यानि बाल मनों विग्यान भी आपका स्कोर कर सकती है ठीक है तो दोनों को पढ़ना है मैं कोशिश करूँगा कि एक-एक इसमें से एक-एक उठाओं और आपको जो है काईदे से सम्झाओं ठीक है अब आगे चलते हैं कि अब अगला इन्होंने तीसंका रख दिया है समसामाइक घटना है समसामाइक महत्पूर घटना है यानि कि यह जी एसकी बात यहां पर कर रहा है तो कुल मिला करके अंतरराष्टी राष्टी प्रदेश से संबंद्धत महत्पूर घटना है इस्तान विक्तित तो रेचना है अंतरर Рाष्टी प्रुसकार खेल यह बहुत ही important topic हो जाता है अब इसमें आएगा क्या तो यहां पर जो अभी से जो पिछले 6 महीने का current है ठीक है वहां से question आएंगे और सबसे अधा question आने वाले हैं जो केंद्र सरकार और राजी सरकार से संबंदित जो भी कारिक्रम संचालित किया रहा है जो भी योजनाय संचालित की जा रही है और जो भी अंतराश्टी और राश्टी मुद्दे हैं उनसे संबंदित यहां पर चीज़े आने वाली है और जो चर्चित विक्तित रहे हैं पिछले एक साल में मान के चलिए पिछले और जो भी अंतराश्टी घटनाएं हुई है इंछे महीनों में वह भी तो कुल मिलाकर कि इन पर भी जो है मैं कोशिश करूंगा कि एक एक जो भी है जैसे महतुपूर घटनाएं या प्रदेश से संबंदित तो मैं कोशिश करूंगा कि जो है एक एक चीज़ आप लोगों के लिए लेकर आउं ठीक है क्योंकि यहां पर यह जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एक बार आपने इस पर पकड़ बना ली तो आपको कोई कोई रोक नहीं सकता क्योंकि उधर 40 नंबर जो है हिंदी इंगलिस और संस्कृत में और 30 नंबर समसामाइक महत्पूर घट ना है और यहां पर आप द की जरी तो आपने पड़ा है लेकिन यह हैं biggest आपके यह कोई टेट में पूछा भी गडित में एक यह करके ऐसे दिया हुआ था और उसमें जब कुछ अंक दिये हुए थे उनको सही करना था तो इस प्रकार के question आ सकते हैं अब पाश नंबर में जो है अब मान के चलिए वह जो पासा वाले होते हैं वह आ सकते हैं या calendar संबंदित या clock से संबंदित आ सकते हैं लेकिन आपको knowledge हर चीज क्या होना चाहिए अनौलजी क्या होती है ऐसा tension and reasoning binary संख्याओं का घ्यान भी होना चाहिए तो कुल मिला करके इस पे जो है आप एक दिन दे सकते हैं एक दिन में जो है चीजे निकाल के ला सकते हैं बाकी जो important topic है वह मैं आपको करवाऊंगा अब बात करते हैं सूचना तक्नीकी जो है ये भी पाच नंबर कियाने वाली ह इसमें क्या है आपने BTC किया है B.A.D. किया है या कोई और कोर्स किया है D.L.A. वगएरा तो उसमें भी जो है ये एक जो है एक सब्जेक्ट होता है टेक्नलोजी का उससे संबंदित हैं बहुत कुछ खास इसमें नहीं है कोसिस करूँगा ये सारी चीजें जो है आप लोग बेहुसाइक आच्रण नीति प्रिणा सिचक की मूब का तो कुल मिलाकर के इसको आप एप्टिट्यूट कह सकते हो ये भी जो है प्रबंधन जो है टेक्नलोजी से रिलेटेड है टेक्नलोजी की जो भी बुक आपने पढ़ी होगी उसमें प्रबंधन भी दिया रहता है कु यह आने वाली है तो कुल मिलाकर कि इसमें जो महतुपूर चीज़े हैं वह भी डिसकस करेंगे क्योंकि यह बान के चलिए कि इसमें जितने पाठिक्रम जो यह है इसमें जितने भी टॉपिक दिया है उनसे कुश्चन आना ही आना है तो टॉपिक आपकर क्लियर होना जो भी चीजें दी हुई है इनसे हट करके बिलकुल आप ना पढ़ें और साथी साथ एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा जो भी पिछले साल की जो भी करेंट है या उससे संबंदित जो भी पत्रिका है वह आप ले करके जो है उसका अध्धन कर सकते हैं और मैं बतार कर सके और मनो भिग्यान और साथ आपको tryin आपका किलेव कर कसल संबंदित एक एक सब्द आपका किलियर होना चाहिएंगे चब तक आप उन 같은 सप चीजों को जानेन यह नहीं तब तक बाल मनो भिग्यान बिलकुल करना बहुत बुश्किल है तो यहाँ पर गांपर 10 न नुम्मर बहुत होते हैं 35 तो यह पूरा पोर्शन डिवाइड किया गया है भासा में डिवाइड है बालवनों विग्णान में डिवाइड है और जीएस में डिवाइड है और पर्यावणर के लिए जो भी टापिक हमारे छूट गया है उनको मैं कवर करा दूंगा पूरी तर पर था उसमें सामाजी विग्यान में भी पर्यावणर के कुछ कुश्चन थे और उसमें साइंस में भी कुश्चन थे तो यह मानके चलिए कि पर्यावणर के कुश्चन आपको विग्यान में भी मिल सकते हैं विग्यान में भी आ सकते हैं तो कुल मिला करके आपको पढ़त बहतर हो सके जिससे आप अधिक से अधिक जो है ग्यान अरजन कर सके और सिच्छक भरती परिच्छा में सफल हो सके दोस्तों उम्मीद है आप कोई वीडियो पसंद आया होगा अच्छा लगा होगा लाइक जरूर करिए लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा और कमेंट करिए और अपनी आफिसियल की जब आजया तो मिला लीजिए उसके बाद जो है नए सिरे से जुट जाइए और एक चीज और सीटेट का एक्जाम है उसको हलके में ना लेजिए उसको भी बढ़िए यहां पर सीटेट के लिए मैं एक चीज क्लियर कर देना चाहता हूं कि सीटेट में हर सेक्सर में 15 नंबर की पेड़ जोजी जरूर आएगी तो यह मानके चलिए कि आपको बाल मनो विज्ञान बिलकुल पूरी तरीके से एक सब्स जान लेना है वो कभी भी आपकी जाया नहीं जाएगी चाहे सिक्षक बरती पर इच्छा हो चाहे सीटेट हो तो कुल मिला है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर कोई समस्से आती तो आप कमेंट बाक्स मुझे जरूर बता हैं बहुत बहुत धन्यवाद